अब आ जाइए मित्रों, बता रहे हैं व्याजस्तुति अलंकार। मैंने बताया था व्याजस्तुति अलंकार क्या होता है, जब काव्य में किसी की निंदा प्रतीत हो। व्याज निंदा में क्या था, पहले प्रशंसा प्रतीत होती है, लेकिन व्याज स्तुति क्या है, पहले निंदा प्रतीत होगी लेकिन दरअसल उसकी प्रशंसा हो रही होती है, तो वहां पे व्याजस्तुति अलंकार हो जाता है। कैसे, कैसे हो जाता है, तो आप हमने बताया, क्या बताया कि मतलब हो रही हो निंदा प्रतीत आपको, परंतु हो रही हो प्रशंसा वहां, तो जब निंदा के बाद प्रशंसा हो जाए तो व्याज स्तुति हो जाता है। रसिक शिरोमणि ग्वाला छलिया, माखन चोर मुरारी। रसिक शिरोमणि ग्वाला छलिया, माखन चोर मुरारी। वस्त्र चोर रण छोर हठीला, मोह रहा गिरधारी, मोह रहा गिरधारी। यहां पे क्या किया गया, पहले कृष्ण को कैसा बताया गया, रसिक शिरोमणि ग्वाला छलिया माखन चोर चोर मुरारी, ये सब क्या बताया गया। अब यहां क्या बताया गया, निंदा जान पड़ी लेकिन प्रशंसा हो रही है। जान निंदा पड़ रही है लेकिन हो रही है प्रशंसा। पहले क्या बताया गया, चोर है मुरारी, माखन चोर है, रण छोड़ है, हठीला है, लग क्या रहा है, लेकिन वो मोह रहा गिरधारी, यहाँ मोह रहा है, ये प्रशंसा हो रही है। पहले निंदा कर दी गई तो निंदा के बाद प्रशंसा जब होती है तो वो ब्याज स्तुति में होता है। मिट्टी की मटकी है माँ, रिश्ता ही रहता है, प्रेम का जल बारह महीने, प्रेम का जल बारह महीने। यहाँ पे क्या बताया गया कि मिट्टी की मटकी है माँ। एक माँ, माँ क्या है, मिट्टी की मटकी है, क्योंकि रिश्ता ही रहता है, रिश्ता ही रहता है प्रेम का जल बारह महीने, क्योंकि उसमें प्रेम का जल जो है वो बारहों महीने टपकता रहता है, इसलिए प्रेम का जल जो बारह महीने टपकता रहता है, यहाँ पे प्रशंसा कर दी गई है। और पहले मिट्टी की मटकी है माँ, यानी कि बिल्कुल बेजान है, बेकार है, तो यहाँ पे आपको निंदा लगी कि माँ को मिट्टी की मटकी बता दिया है भाई, तो यहाँ पे पहले निंदा लगी, बाद में प्रेम का जल बारह महीने रिश्ता रहता, उससे टपकता रहता, तो क्या लगा आपको, यानी कि हो गया ना उसको ब्याज के बाद स्तुति। तो गंगा क्यों टेढ़ी चलती हो, दुष्टों को भी शिव कर देती हो। गंगा क्यों टेढ़ी चलती हो, गंगा क्यों टेढ़ी चलती हो, दुष्टों को भी शिव करती हो, दुष्टों को भी शिव करती हो। गंगा पहले क्या बताया, गंगा टेढ़ी, टेढ़ी मतलब खराब हो तुम, टेढ़ी मेढ़ी चलती, कुटिल हो, हैं हे गंगा तुम कुटिल हो, क्यों चलती हो कुटिल चाल, कुचाल क्यों चलती हो। फिर बाद में क्या कहा, दुष्टों को भी शिव कर देती हो। शिव माने कल्याण, दुष्टों का भी कल्याण कर देती हूँ, मोक्ष प्राप्त करवा देती हूँ, कल्याण कर देती हूँ, किसको, दुष्टों का भी। ये प्रशंसा हो गई ना। पहले तो गंगा क्यों टेढ़ी चलती हो, मैंने पर टेढ़ी चलती हो मतलब प्रशंसा नहीं, वहां पे निंदा कर दी कि भाई टेढ़ी आदमी टेढ़ा हो। तो पहले गंगा क्यों टेढ़ी चलती हो ये बोला, इसके बाद दुष्टों को भी शिव कर देती हो, ये प्रशंसा की गई, पहले निंदा कर दी गई। तो पहले निंदा हो बाद में प्रशंसा हो तो ब्याज स्तुति हो जाता है, पहले प्रशंसा हो और बाद में निंदा कर दी जाए तो व्याजनिन्दा हो जाता है। लेकिन आखिरी में क्या निकलना चाहिए निचोड़, आखिरी में अगर निंदा का निचोड़ निकल रहा है तो व्याजनिन्दा, अगर आखिरी में प्रशंसा का निचोड़ निकल रहा है तो ब्याज स्तुति, ठीक।